बोला कि बच्चा आपका यही है बिंदु सामने आ रहा है कि जो स्टाफ हैं डॉक्कर हैं कि अगर आप डियेने में सही नहीं पाएगे तो हम आपको जेल कराएंगे हम आपको चे मेने की गिरफ्तारी कराएंगे अगर आप लोग निकल गए तो पुलीस वालों को बोले कि छे मने कले बंद कर दीजिए भाई हमारा पच्चा है हमें पता चल जाए कि तो हम खुदी-खुदी यहां से चले जाए बच्चे के गुद्ध में दिये हो भाया करिये भाया यह हो रहा है जगा नहीं है बात्रूम लगाए यहां आख में भूख प्यासम और भी अज़क से पड़िये जो भी वह बहुत अच्छा हुआ हुआ नमस्कार आदाब मेरा नाम है फरहान आकिप खान और आप देख रहे हैं यूपी टाइम इस वक्त हम खड़े हैं गोंडा के महिला जिलास्पताल में और आज यहां पर जो मामला आया है वह लापरवाही को लेकर है क्या मामला है हम आपको बताते हैं एक दंपती है जो दिल महिला स्पताल लाए जाता है जब यहां लाए जाता है तो बच्चे की अदलाघ्ली का ये पूरा मामला है जिसके बाद यहां पर जो स्नपती है उस पर बेहस होती है कि लापरवाही के कारण उनका बच्चा बदल लिया गया किस तरह से वो रोरोकर और बहुत खास बाद इसमें ये है कि जो इसमें हस्पेंट है वो हैंडिकैप है और कंडिशन उसकी भी बेतर नहीं है किसी तरह वो यहाँ पर लेकर आते हैं और जब डिलिवरी होती है वैशाली से यहाँ वो कल पहुचते हैं डिलिवरी भी कल हुई है लेकिन आज सुबा बच्चे की अदला बदली का पूरा मामला सामने आता है और स्टाफ और यहां जो लोग हैं उनमें बहस होती है कि हमारा बच्चे को बदल लिया गया उसके बाद देखा जाता है कि किस तरह से जो डिफेंट कर रहे हैं यहां के स्टाफ हैं उनका कहना है कि बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ है लेकिन जो परिवार है उनकी बहन है जब ये खबर उनको देते हैं तो वो आज सुबा वैशाली से यहां पहुचते हैं उनका यहां जानने वाला रहने वाला कोई नहीं है एमरजंसी में यहां पर लाये गया था और इसके بعد ला पर्वाही के बड़ा आ голosp के अरोब भी लगते जब इंदे के बाद इवी से कहें तो कहा का दो होंगा आज मीन लोग पुड़ा है कि लोग आ जाई तो हमने अमेले के बच्चे वेश्ट इन लोगों ने लोगों ने अब आज लेडिस पहिनों ने धका दिया एन लोगों ने जो शिकायते इस पूरे मामले को लेकर की गई है सुनिया मेरा नाम परवीन बानो है मेरे भाई का नाम से कि जहार है ठीक है बेगम का नाम उनका सहाना बेगम है ठीक है वो कल देली से बैसाली पकड़के और वो छपरा जा रहे थे अचानक से उनको पैन हुआ दरद हुआ वो गोंडा इस्टेशन पर उठेंटें एमेरजेंसी में वो अपनी बीबी को डिलेवरी करवा है कि टेली हो गया हम लोगेई डिलेवली हो गया मैं परिसान हूँ मेरे हाथ में बच्चा है मैं क्या करूंँ मैं बिली तुम्हारे हाथ में बच्चा क्यूं है अंदर क्यूं नी लियेन तो बोले मैं तोड़ा ठाइम लगेगा हुअ एय। किसी से बात करवा कोई बात करने के लिए भट है है भाइया बाबी वो जा रहे थे कहीं होई अर एमरिजनसी में आये फिर उसके बाद जब उन लोग आए हो गिया डिलेवरी तो मैं रात को ट्रेन पकड़के फिर बैसाली मैं सुबा मॉर्निंग में यहां आई हूँ सुबा मॉर्निंग में आई तो मैं बुली दिखाओ तो अपनी बीबी से पहले मिलाएं फिर अपने बच्चे को ले गाएं दिखाने के लिए तो उसमें 10-12 बच्चे हैं अलग अलग चेयर पर सिंगल सिंगल बच्चे हैं सबका नाम लिखा हुआ है जहां पर यह दिखा रहे अपने टच किये मैं बहुत अपने बच्चे करो जहाक निकल रहा बोले नहीं डॉक्टर बोला एक तच करके देखा करो मैं बहुत ठीक है मैं बहुत चलो ठीक है फिर चलते हैं चाइपानी करते हैं मेरा नजर पढ़ गया इस टिकर लगा हुआ है बच्चों के नाम पर तो तो हम लोग देखें कि यह बेबी है हमारा फोटो लिए हम लोग बाहर चले आए बाहर आए चाई पानी किये हैं उसमें नाम से बिलिप किये हम लोग की हमारा बेबी है नाम से ही तो करेंगे ठीक है फिर उसके बाद जब हम लोग बाहर आए तो बाहर आए तो एक घंटे के सिंगल बिच्चे पे सिंगल बप्चे पे पैरा भाई ये हैं यह बो फिस द्याए ये बोला कि बच्च dużo आप का यहिए आप हमने बदल नाम भूल गया बच्चे को बदले लेकिन वस्क्ञट है ये लोग जब बच्चा बदला ता पर चीब बदलाना बूल नाम के साथ बच्चा था हमें लगा हमारा वच्छा यह नहीं क्या होता है इंसान का अलघ्व कर नाम होगा उससे पता चलता है चलता है कि हम यहीं उसके बाद कि हम जाके बोल रहा कि बच्चे का महीं बता पाइंग कैसे बता सकते तो तो यह भी जूंग 5011 बुल्हें है तो वो बोले कि आप लोग बाहर जो जब चिलाने लगा दोनों में बहस होने लगा हम लोग में तो यह दो तीन बंदे थे इन लोग धका मार के बाहर किए लोग को धका दिये पुष किए इनको पुष किए और इनको पुष किए कि आप लोग बाहर जाईए थीक है उसके बाद हम जब नॉमल पता नहीं कौन सा बिंग में लेके गए तो वहां पे हमने सारी बात की तो वहां पे बोलते हैं सिस्टर बता रही है कि वजन तो आपको बताया नहीं जाता बता सिफ मेड है दो आप भूल गए तो ठीक है हमें कन्फुजान है हमारे लेके यह वूल रहे हैं कि यस्ते होगा तो पुलिस पुलिस वाले को बोलेगे कि इसे में नकले बंद कर दिजिए अब हां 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 हमारा कि तक हमारे पास नहीं आई सबस्क्राइब कोई बाद ही जो भी वह बहुत अच्छा हुआ उका बाद थीन बजे के बाद इन लोग काम चाल कर दिये और मैं बोल रही हूं मैंने बोला कि आप लोग वेट क्यों दिये तो यह बोल रहे हैं कि इसको देख रहे ते रह रहे ते गा रहे ते मजबूर ते मजबूर आपको प आप लोग बहुत अब बच्चे अब लोग कर दिये तब यह बाद करें जब बहुत दो रहा है जगा नहीं है आज की दिन ने बात से जगा हो गया एक की बेट पर दो बच्चे रहे हो उसी ता आप लोग उस्द नहीं तो सुना आपने क्या कहा है उनकी बहन का पूरे मामले को किस तरह समझाय गया है बताया गया है कि और क्या रवया रहा है यहां के स्टाफ का उनके साथ यह बहुत बड़ा मामला निकला कर आ रहा है क्योंकि लापरवाही के आरोब लगतार महिला अस्पताल में सामने आ रहे हैं इस पूरे मामले को जानने के बाद नगर कोतवाल अपने पूरी टीम के साथ यहां पहुचे हैं और जो स्टाफ हैं होस्पिटल के जिनके अभी ड्यूटी लगी थी जिसके ड्यूटी के दौरान यह पूरा मामला हुआ है उनके साथ और जो यह पूरा यह परिवार है उनके स अगर आप दिने में सही नहीं पाएगे तो हम आपको जेल कराएंगे हम आपको छे मेने की गरफतारी कराएंगे यह इस तरह का कहना है खैर अब देखते हैं इसमें नगर कोतवाल और यहां गुंडा पुलिस की तरह के कदम उठाते हैं और जो परिवार है जो अभी परशान ह उनको क्या नयाय मिलता है या उनका लगाया हुआ आरो भूटा साबित होता है तो हम इस खबर को आगे भी दिखाएंगे कि इसमें क्या होता है आप इसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे खबरों के लिए देखते रहे हैं यूपे टाइंस मैं फरान आकिब खार मुझे दी